नमस्ते, मैं डॉक्टर कल्पेश चौहान आज आपसे बात करूंगा एनल फिशर के बारे में। एनल फिशर क्या होता है, एनल फिशर क्यों होता है, इसकी मैं आज आपको सारी जानकारी दूंगा। हमारा जो एनस होता है, लैट्रिन का रास्ता होता है, उसके म्यूकोजा के सरफेस पे जब कभी भी कट आता है उसे हम एनल फिशर कहते हैं। और अगर सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट को पेन होना, उसी के साथ ब्लीडिंग होना, एनल रीजन पे डिस्कम्फर्ट फील होना और एनल रीजन पे इचिंग भी होती है, ये सब एनल फिशर के सिम्टम्स है। और बार बार होने वाले जो एनल फिशर की जो समस्या है उसके वजह से एनल स्फिंक्टर की जो मसल्स होती है उसमें स्पाज्म जनरेट होता है और वो स्पाज्म की वजह से पेशेंट को काफ़ी दिनों तक दर्द भी महसूस होता है। और एनल रीजन की अगर बात किए करें तो उस पर फिशर के साथ हमें पाइल्स, फिस्टुला ये भी नज़र आते हैं। और बात करें हम पाइल्स की तो पाइल्स जो है एनल कैनाल के जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसमें कभी स्वेलिंग आ जाते हैं, वो स्वेलिंग कभी एनल कैनाल के अंदर या फिर एनल कैनाल के बाहर भी मौजूद होते हैं। और बात करें फिस्टुला की तो ये एक टनल के समान होता है जिसका एक ओपनिंग एनल कैनाल के अंदर और एक ओपनिंग एनल कैनाल के बाहर होता है, जो कि एब्सेस या बेंड के फॉर्मेशन की वजह से भी होता है। अब बात करते हैं कॉजेज़ की, एनल फिशर होता कैसे है। ये जो है कॉन्स्टिपेशन के वजह से, हार्ड स्टूल के वजह से या फिर लार्ज साइज ऑफ स्टूल, और लेडीज़ में अगर देखा जाए तो डिलीवरी के दौरान भी एनल फिशर की समस्याएं होती है। और आज के टाइम पे जैसे लाइफस्टाइल है, जैसे कि फास्ट फूड खाना, जंक फूड खाना, लेस वाटर इनटेक, एक्सरसाइज नहीं करना, स्लीपिंग पैटर्न ख़राब होना, इसके वजह से भी एनल फिशर को बढ़ावा मिलता है। और न्यू रिसर्च द्वारा पता चला है, जैसे कि जर्मन न्यू मेडिसिन द्वारा, कि निगलेक्टेड फीलिंग या फिर घर पे अपमानित होना, इसके वजह से जो मेंटल लेवल पे जो डिस्टर्बेंस आते हैं उसके वजह से भी एनल फिशर होने की संभावनाएं होती है। अब बात करते हैं homeopathy आपको फिशर की समस्या में कैसे लाभदायक हो सकती है। homeopathy फिशर के लिए एक बेहतरीन उपाय है। जैसे कि फिशर की समस्याएं होती है उसे जड़ से ठीक करने में homeopathy मदद करती है और बार-बार होने वाली जो फिशर की टेंडेंसी है उसे भी रोकती है और आपको ऑपरेशन की नौबत भी नहीं आने देती। साथ ही साथ अगर मेंटल लेवल पे देखा जाए तो मेंटल लेवल पे जो भी तकलीफ़ें होती है, जैसे कि चिड़चिड़ापन होना, काम में मन ना लगना, दिन भर थकान महसूस करना, रात को नींद ना लगना, ऐसे ही सारी तकलीफ़ों से homeopathy आपको, आपको राहत देती है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.